नमस्कार दोस्तों, आशा रखता हूँ कि आप सभी लोग घर पर ठीक होंगे। दोस्तों, सीता को श्राप संसार के हर धर्म में बुरे कर्मों की सजा भुगतने का प्रावधान है। सनातन काल से ही चला आया है कि बुरे कर्मों का फल बुरा होता है, चाहे वो इंसान हो या खुद ईश्वर ही क्यों ना हो। इसका एक उदाहरण है माता सीता। हम में से बहुत ही लोग कम होंगे जिनको ये बात पता होगा कि माता सीता को एक गर्भवती ने श्राप दिया था, जिसकी वजह से सीता को सहना पड़ा था राम का वियोग। सवाल ये है कि आखिर किस गर्भवती ने तड़पाया था माता सीता ने और माता सीता को उसकी क्या सजा भुगतनी पड़ी थी, इनके बारे में नहीं जानते हो ना तो कोई बात नहीं, आज के ये वीडियो देखते रहिए। आज के ये वीडियो में आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। कहते हैं एक बार बाल्यावस्था में माता सीता अपनी सहेलियों के साथ बगीचे में खेल रही थी और उसी बगीचे में एक पेड़ पर तोते का एक जोड़ा बैठा था। दोनों आपस में माता सीता और भगवान राम की बात कर रहे थे, जिसे सुनकर माता सीता का ध्यान उस तरफ आकर्षित हुआ। कन्या सीता उनकी बातों को ध्यान से सुनने लगी। मादा तोता यह बोल रही थी कि इस संसार में राम नाम का एक बड़ा प्रतापी राजा होगा और राम की शादी बहुत ही सुंदर और खूबसूरत पत्नी सीता से होगी। यह बात सुनकर सीता की उत्सुकता काफ़ी बढ़ गई, इसलिए कन्या सीता ने उन तोतों को पकड़वा लिया और सीता उनसे अपने और राम के बारे में पूछने लगी। उन्होंने तोते से पूछा कि तुम्हें ये सब कहाँ से पता चला? तब तोते ने कहा, उन्होंने ये बात महर्षि वाल्मीकि के मुख से उनके आश्रम में शिष्यों को पढ़ते वक्त सुना। Sitaji ने तोते से राम के बारे में और भी बात जानने की जिज्ञासा व्यक्त की और कहा कि तुम जिस सीता की बात कर रहे हो वह जनक पुत्री सीता मैं ही हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम आज से मेरे साथ रहो, मेरी सहेली बनकर और मेरे और राम के बारे में मुझे बताते रहो। तब नर तोते ने Sitaji से कहा कि हे सीते, हम आपके साथ आपके महल में नहीं रह सकते। हम पक्षी हैं, हमें उन्मुक्त गगन में रहना पसंद आता है। इसके बावजूद सीता ने जिद करते हुए तोते से कहा कि जब तक मेरा विवाह राम से नहीं हो जाता तुम्हें मेरे साथ रहना होगा। सीता की इस जिद पर तोते ने सीता से काफ़ी याचना की, फिर भी सीता नहीं मानी। नर तोते को आज़ाद करते हुए कहा कि तुम खुशी खुशी जा सकते हो, लेकिन मादा तोता मेरे साथ रहेगी।
इस पर नर तोते ने Sitaji से कहा कि ये सीते, मेरी पत्नी गर्भ से है, मैं इसका वियोग नहीं सह पाऊंगा, आप इसे छोड़ दो। तोता के बहुत गिड़गिड़ाने पर माता सीता ने उनकी एक भी नहीं सुनी और इन्हें छोड़ने से मना कर दिया। इसलिए मादा तोता को बहुत गुस्सा आया और मादा तोते ने Sitaji को श्राप देते हुए कहा, जैसे तुम मुझे मेरे पति से मेरी गर्भावस्था में दूर कर रहे हो, उसी प्रकार तुझे भी अपनी गर्भावस्था में अपने पति राम का वियोग सहना पड़ेगा। इतना कहते ही मादा तोते ने तुरंत अपने प्राण त्याग दिए। इसके कुछ समय बाद पत्नी के वियोग में व्यथित नर तोते ने भी प्राण त्याग दिए और इसी गर्भवती तोते की श्राप की वजह से माता सीता को गर्भावस्था में राम का वियोग सहना पड़ा था। दोस्तों, रामायण से जुड़ी ऐसी कई कहानियां हैं जो सभी के लिए आश्चर्य का विषय है। श्री राम के जीवन के रामायण की कथाएं कोई ना कोई सीख देती है। देखा जाए तो रामायण की रोचक कहानी की शुरुआत श्री राम, लक्ष्मण और सीता के चौदह साल के वनवास गमन के बाद ही आरंभ होती है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि श्री राम, लक्ष्मण और सीता के वनवास जाने के पश्चात राजा दशरथ ने पुत्र वियोग में प्राण त्याग दिए थे। वाल्मीकि रामायण के अनुसार राजा दशरथ का अंतिम संस्कार भरत और शत्रुघ्न ने किया था, लेकिन क्या आप जानते हैं कि उनका पिंडदान किसने किया था और क्यों किया था? इनके बारे में नहीं जानते हो ना, तो कोई बात नहीं, आज की ये वीडियो देखते रहिए। आज की ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उनका पिंडदान राम ने नहीं बल्कि देवी सीता ने किया था। गया स्थल पुराण के अनुसार एक पौराणिक कहानी मिलती है, जिसके अनुसार राजा दशरथ की मृत्यु के बाद राम के अयोध्या में न होने के कारण भरत और शत्रुघ्न ने अंतिम संस्कार की हर विधि को पूरा किया था, लेकिन राजा दशरथ की आत्मा तो राम में बसी थी। इसलिए अंतिम संस्कार के बाद उनकी चिता की बची हुई राख उड़ती हुई नदी के पास पहुंचाई। उस दौरान राम और लक्ष्मण स्नान कर रहे थे, जबकि सीता नदी किनारे बैठकर रेत को हाथों में लिए विचारों में मग्न थी। इतने में देवी सीता ने देखा कि राजा दशरथ की छवि रेत में दिखाई दे रही है। उन्हें यह समझते हुए देर न लगी कि राजा दशरथ की आत्मा राख के माध्यम से उनके कुछ कहना चाहती है। राजा ने सीता से अपने पास समय कम होने की बात कहते हुए अपने पिंडदान करने की विनती की। सीता ने पीछे मुड़कर देखा तो दोनों भाई जल में ध्यान मग्न थे। सीता ने समय व्यर्थ न करते हुए राजा दशरथ की इच्छा पूरी करने के लिए उसे फाल्गुनी नदी के तट पर पिंडदान करने का फैसला किया।
उन्होंने राजा की राख को रेत में मिलाकर हाथों में उठा लिया। उस दौरान उन्होंने फाल्गुनी नदी, गाय, तुलसी, अक्षय वट और एक ब्राह्मण को इस पिंडदान का साक्षी बनाया। पिंडदान करने के बाद श्री राम और लक्ष्मण जैसे ही सीता के करीब आए, देवी सीता ने सारी कथा सुनाई। ये बात सुनकर राम को सीता पर विश्वास नहीं हुआ। सीता ने राम को समझाने के बहुत प्रयास किए। अंत में सीता ने राजा दशरथ के पिंडदान के साक्षी पांच जीवों को बुलाकर सत्य बताने का आग्रह किया, लेकिन श्री राम के क्रोधित देखकर फाल्गुनी नदी, गाय, तुलसी और ब्राह्मण ने असत्य बोलते हुए ऐसी किसी भी घटना के होने से इनकार कर दिया, जबकि अक्षय वट ने सत्य बोलते हुए सीता का साथ दिया। अन्य सभी जीवों की बातें सुनकर सीता शोक और क्रोध से व्याकुल हो उठी। उन्होंने चारों जीवों को श्राप दे दिया, जबकि अक्षय वट को वरदान देते हुए कहा कि तुम हमेशा पूजनीय रहोगे और जो लोग भी पिंडदान करने के लिए गया स्थल आएंगे वो अक्षय वट के पास आकर जरूर पूजन करेंगे तथा उनकी पूजा सफल होगी। असत्य बोलने वाले जीवों में सीता ने गाय को श्राप दिया था कि वो लंबे समय तक नहीं पूजी जाएगी। वहीं फाल्गुनी नदी के पानी को सूख जाने का श्राप दिया था। इस नदी में आज भी ज़्यादा पानी नहीं रहता है। वहीं तुलसी को गया में न उगने का श्राप दिया। आखिर में ब्राह्मण को श्राप देते हुए देवी सीता ने कहा कि तुम कभी संतुष्ट नहीं रह पाओगे, वस्तुओं की पाने की लालसा आप में हमेशा रहेगी। तो दोस्तों, मेरी ये छोटी सी वीडियो देखकर आपको पता चल गया होगा कि राजा दशरथ का पिंडदान देवी सीता ने क्यों किया था और उनके साक्षी कौन थे। अगर आपको मेरी ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, न्यू लगी है, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें। और हाँ दोस्तों, ऐसे नॉलेज भरे और रियल फैक्ट के बारे में जानने के लिए मेरी ये चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिए गए बेल बटन को क्लिक करना मत भूलें, जिससे मेरी आने वाली सभी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद।